नमस्कार किसान भाइयों, मैं रजनीश बिश्नोई। आज हम गांव सुखचैन में, ये अजय पाल जी नंबरदार का खेत है, तो यहाँ पाँच एकड़ नरमा लगा हुआ है इनके। तो आज हम अपने atgc क्राइमेट ट्यूब पहली एप्लीकेशन कर रहे हैं। तो किसान भाइयों, गुलाबी सुंडी से घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो हम आपको बता देते हैं, थोड़ी नॉर्मल बातें ही हैं। एक तो नरमे को थोड़ा ना बिरला रख लें भाई, पौधे से पौधे की दूरी दो फुट की होनी चाहिए। एक ट्यूब लगाने के बाद एक ट्रैप ज़रूर लगाएं मॉनिटरिंग करने के लिए, जिससे हमें पता चल जाएगा कि इसमें गुलाबी सुंडी का जो पतंगा है वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अजय पाल जी के मुनीम है, इनसे बात करते हैं। भगवान राम जी शर्मा। हाँ जी सर, बताइए, अपना परिचय दीजिए जी।
हाँ जी, मेरा नाम भगवान राम शर्मा है।
हाँ जी, हाँ जी।
अजय पाल के फार्म इंचार्ज हूँ।
हाँ जी, हाँ जी। तो अपने कितने एकड़ में कॉटन?
पाँच पाँच एकड़ नरमा है।
अच्छा अच्छा। तो आपको इसका ट्यूब के बारे में कैसे पता चला जी?
टोप के तो अपने जो पड़ोस के अंदर ये लगा था।
अच्छा।
तो पिछली बार हमारे नरमा दो ढाई कुंटल हुआ और पड़ोस में पाँच कुंटल हुआ।
अच्छा, उनका अच्छा हुआ था आपसे?
उनका नरमा अच्छा हुआ।
अच्छा अच्छा।
उनको देख के फिर अब क्या हमने भी ट्राई मारी है।
अच्छा अच्छा। तो किसान भाइयों, इनके पड़ोस में पिछले साल पड़ोस में यहाँ नरमा था तेरह एकड़, वहाँ कॉटन, तो वहाँ तेरह एकड़ में ये अपनी atgc की ट्यूब लगी हुई थी, तो उनको लगभग भाई पाँच साढ़े पाँच क्विंटल करीब हुआ, इनका भी दो ढाई क्विंटल में ही रह गया था। तो भाई कुल मिला के उनको इसका रिजल्ट मिला है। आपका ये कितने दिन का नरमा हो गया?
पैंतालीस दिन का लगभग।
अच्छा अच्छा। अभी फ्लावरिंग स्टार्ट तो नहीं हुई है?
ना ना, अभी नहीं स्टार्ट हुई।
तो इतना ही है किसान भाइयों, मैं कहना चाहता हूँ, अगर ये आपको ट्यूब का इस्तेमाल करना है ना, जब आपके खेत में एक दो फूल दिखाई देने लग जाए, नरमा पैंतालीस या पचास दिन का हो तब भी इस्तेमाल करने। अगर नरमा सत्तर अस्सी दिन का हो गया, फ्लावरिंग आ गई, उसमें सुंडी का अटैक हो गया है, तो मैं यही कहूँगा भाई ये ट्यूब का आप इस्तेमाल मत करना। ठीक है जी, धन्यवाद।